तो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि आप कैसे GSTR-1 और GSTR-3B file कर सकते हो आपका Mobile se ही। अगर आपने एक जीएसटी नंबर ले लिया और उसमें आप GSTR-1 और GSTR-3B file नहीं करते तो आपको फाइन लगता है। इस वजह से आपको एवरी मंथ आपको फाइल करना कंपलसरी है। अगर नहीं करेंगे तो आपको फाइन देना होगा। तो वीडियो को देखिए और प्रोसेस को कर लीजिए। तो फ्रेंड्स GSTR-1 और GSTR-3B file करने के लिए आपको कोई भी एक ब्राउजर ओपन कर लेना है और ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको टाइप करना है GSTR login. तो इस टाइप से टाइप करके सर्च कर दीजिए। तो सर्च करते ही आपको इस टाइप से लिंक शो हो जाएगा। तो फर्स्ट वाला लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। तो इसमें आपका यूजर नेम पासवर्ड डाल के आपको लॉगिन कर लेना है और लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। इधर आप देख सकते हो मेरा GSTR-1 और GSTR-3B file नहीं किया हुआ है, तो अभी फाइल करेंगे और आपको दिखाएंगे Mobile se ही। तो फ्रेंड्स इसमें आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आप नीचे देख सकते हो कंटिन्यू टू डैशबोर्ड, तो इसी ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना है। तो इसमें क्लिक करते फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा और इसमें आप देख सकते हो फाइल रिटर्न्स का ऑप्शन है, तो इसी ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना है। तो इसमें क्लिक करते ही इस टाइप से शो हो जाएगा और इसमें से आपका financial year, quarter and period को चूज कर लेना है। तो इसमें देखिए जो, अ, फाइनेंशियल ईयर तो रहेगा ही, आपको क्वार्टर में क्लिक करके इसमें जैन टू मार्च सेलेक्ट कर लेना है और पीरियड में आपका फरवरी सेलेक्ट करके फिर आपको सर्च कर लेना है। तो सर्च करते ही फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। थोड़ा आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद देख सकते हो GSTR-1 file नहीं किया हुआ है और इसका ड्यू डेट है एलेवेंथ, एवरी मंथ एलेवेंथ ही रहता है। और GSTR-3B A भी मतलब अभी तक फाइल नहीं किया हुआ है और देख सकते हो इसका ड्यू डेट है 20, एवरी मंथ 20 रहता है। तो पहले हम लोग GSTR-1 file करेंगे, फिर GSTR-3B करेंगे। तो प्रीपेयर ऑनलाइन इसमें क्लिक कर देना है। तो क्लिक करते फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। और फ्रेंड्स देख सकते हो इसमें एक टिक बॉक्स है File Nil GSTR-1, तो इसमें आपको पहले टिक कर लेना है। तो टिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आप नीचे देख सकते हो फाइल स्टेटमेंट, तो फाइल स्टेटमेंट में जाके आपको क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा और इसमें आपको एक टिक बॉक्स मिलेगा कंफर्म करने के लिए। देखिए मैं इसमें क्लिक कर दिया। तो क्लिक करने के बाद फिर आपको ऑथोराइज्ड सिग्नेटरी इसमें सेलेक्ट में क्लिक करके आपका जो नाम है नाम को सिलेक्ट कर लेना है। फिर इसमें फाइल विथ ईबीसी का जो ऑप्शन है इसमें क्लिक कर देना है। तो क्लिक करते आपका मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी के अंदर एंटर कर देना है। एंटर करके फिर आपका वेरीफाई कर देना है। तो वेरीफाई करते ही आपका जो GSTR-1 है वो फाइल हो जाता है। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने ओटीपी एंटर कर दिया, फिर वेरीफाई में क्लिक कर दिया और वेरीफाई में क्लिक करते ही ये जो GSTR-1 है सक्सेसफुली फाइल हो चुका है और आपको Mobile में मैसेज भी मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए ये सक्सेसफुली हो गया। तो ये होने के बाद फिर आपको GSTR-3B करना होगा।
तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक एंजल वन और पेटीएम मनी में अकाउंट नहीं बनाया है तो आप बना लीजिए और इसमें अकाउंट बना के आप रिफर करके इनकम कर सकते हो। तो फ्रेंड्स देखिए, एंजल वन में आपको पर रिफर 250 से लेके 500 तक मिलता है और पेटीएम मनी में आपको 400 पर रिफर मिलता है। दोनों अकाउंट का ही ज्वाइनिंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और फुल प्रोसेस का वीडियो लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप चेकआउट कर सकते हो। GSTR-3B करने के लिए जो डैशबोर्ड का ऑप्शन है, इस ऑप्शन में आप क्लिक कर दीजिए। तो इसमें क्लिक करते ही आपको इस टाइप से इंटरफेस शो हो जाएगा। तो पहले जैसा ही आपको फाइल रिटर्न्स इस ऑप्शन में क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। तो इसमें आपको पीरियड में जाके फरवरी को सिलेक्ट कर लेना है। इसमें मार्च ऑलरेडी रहेगा, लेकिन आपको फरवरी मंथ का ही करना है। मार्च तो अभी चालू है, कंप्लीट नहीं हुआ है। फिर आपको सर्च कर देना है। तो सर्च करने के बाद फ्रेंड्स आपको इस टाइप से शो हो जाएगा। थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है, आप देख सकते हो GSTR-1 already file हो चुका है। अभी GSTR-3B file करेंगे। तो इसमें प्रिपेयर ऑनलाइन का जो ऑप्शन है, इस ऑप्शन में क्लिक कर देना है। तो इसमें क्लिक करते फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। तो इसमें आपको क्या करना है, देखिए इसमें लिखा हुआ है do you want to file nil returns. तो आपको थोड़ा राइट साइड आना है। तो इधर देख सकते हो येस नो, तो आपको येस करना है। येस करके फिर आपको नेक्स्ट का ऑप्शन में क्लिक कर देना है। तो क्लिक करते ही फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। और फ्रेंड्स देखिए इसमें एक पॉपअप आता है और इसमें येस लिखा हुआ रहता है, उसमें आपको येस करना होता है। लेकिन मैंने डेस्कटॉप साइट नहीं किया, इस वजह से उस साइड जा नहीं पा रहा हूँ। तो अभी क्या करना है, इसको डेस्कटॉप साइट करना है, तभी आपको इस टाइप से दिखेगा। तो फ्रेंड्स देखिए, जब भी आप GSTR-3B करेंगे तो आप डेस्कटॉप साइट कर लेंगे। तो डेस्कटॉप साइट करने के लिए क्या करना होगा, जो थ्री डॉट है इस ऑप्शन में जाना है, जाके डेस्कटॉप साइट में क्लिक करके डेस्कटॉप साइट कर लेना है। तो मैंने पहले नहीं किया था इसलिए लॉग आउट हो चुका है। तो फिर से अगर आप भी कर रहे हो इस तरीके से तो लॉग आउट हो जाएगा। फिर से आपको लॉगिन करना है। तो आपका यूज़र नेम पासवर्ड देके फिर से आप लॉगिन कर लीजिए। और लॉगिन करने के बाद देख सकते हो मेरा GSTR-1 file हो चुका है और GSTR-3 भी अभी तक फाइल नहीं हुआ है। तो अभी ही आपको फाइल करके दिखाएंगे। तो इसको करने के लिए कंटिन्यू टू डैशबोर्ड ऑप्शन में जाना है, फिर फाइल रिटर्न्स इसमें आपको क्लिक करना है। देखिए इसमें फाइल रिटर्न्स का ऑप्शन है, इसमें क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको इस टाइप से शो हो जाएगा। फिर इसमें से आपका फरवरी मंथ को सिलेक्ट कर लेंगे, फिर सर्च करेंगे। तो सर्च करने के बाद पहले जैसा ही आपको शो होगा। जस्ट आप इसमें जो GSTR-3B है इस ऑप्शन में जाएंगे और देखिए प्रिपेयर ऑनलाइन के लेफ्ट साइड में आपको ओनली पी शो हो रहा है, तो पी में आपको क्लिक करना है। डेस्कटॉप साइट किया इस वजह से इसमें ज़्यादा शो नहीं हो रहा है। तो इस टाइप से आएगा। फिर देखिए इसमें आपको लिखा हुआ मिलेगा do you want to file nil returns, तो इसमें आपको येस करना है। येस करके फिर आपको नेक्स्ट कर देना है। तो जब आप नेक्स्ट करेंगे तो नेक्स्ट करते ही जो जिसमें हम लोग अटक गए थे वो ऑप्शन इधर शो हो जाएगा। देख सकते हैं इस टाइप से आएगा। तो इसमें येस कर दीजिएगा। येस करते ही आपको इस टाइप से शो होगा। टिक बॉक्स में टिक करेंगे, ऑथराइजेशन सिग्नेचरी में जाके आपका नाम सेलेक्ट करेंगे, फिर फाइल विथ ईबीसी का ऑप्शन में जाके क्लिक करेंगे। तो फाइल विथ ईबीसी का ऑप्शन में क्लिक करते ही आपका जो मोबाइल नंबर है उसमें एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को इधर एंटर करके फिर वेरीफाई कर देंगे तो आपका G S T three B भी फाइल हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए ओटीपी आ चुका है, तो मैं ओटीपी इधर एंटर करके वेरीफाई का ऑप्शन में क्लिक कर देता हूँ और क्लिक करते ही इस टाइप से फाइल हो चुका है। आप देख सकते हो फाइल हो चुका है और मैसेज भी मिल चुका है कि हाँ G S T three B file हुआ है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से ही आप घर बैठे आपका जो जी एस टी आर नंबर है उसका जी एस टी आर वन और G S T R three B file कर सकते हो। अगर आप फाइल नहीं करेंगे तो आपको फाइन भरना होगा, क्योंकि ज़्यादा मंथ चला जाएगा, आप फाइल नहीं करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा फाइन लगता है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे और एक न्यू वीडियो के साथ। Thank you.